नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं अनिल पांडे। SW24 news पर आपके पसंदीदा कार्यक्रम नेताजी हाजिर हो में सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। नेताजी हाजिर हो के तहत एक विशेष परिचर्चा का कार्यक्रम इन दिनों हमारे चैनल पर जारी है, जिसमें हम खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर समाज से जुड़े विभिन्न वर्गों के लोगों से आपको बातचीत करा रहे हैं। उनके विचार से हम आपको वाकिफ करवा रहे हैं कि आखिर इस मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर कहाँ रुकावटें आ रही हैं, कैसे इसका मार्ग प्रशस्त हो सकता है और उन लोगों की जो यहाँ स्टूडियो में आ रहे हैं, जो कि आप लोगों के लिए एक चर्चित चेहरा है, जो जिनका कि समाज अनुसरण कर रहा है, उन लोगों के हम विचार जानना चाहते हैं कि इस मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर आखिर वो किस हद तक आगे बढ़ चुके हैं। हमारे बीच इस समय स्टूडियो में जो मेहमान उपस्थित हैं उनका सबसे पहले मैं आपको परिचय करा दूं। हमारे बीच उपस्थित हैं बार एसोसिएशन के वरिष्ठ एडवोकेट सुधीर कुलकर्णी जी, उनका हम स्वागत करते हैं। हमारे साथ उपस्थित हैं युवा समाजसेवी और उद्योगपति अमित जैन जी, उनका भी हम स्वागत करते हैं। सुधीर जी, मैं सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूँगा चर्चा को शुरू करते हुए कि खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर जो प्रयास किए जा रहे हैं, एक बड़ा जना जन आंदोलन धीरे धीरे खड़ा होते जा रहा है और उसमें बड़ी सहभागिता मिल रही है। आप भी उस संघर्ष समिति के एक महत्वपूर्ण हिस्सा हैं। मैं ये पूछना चाहूँगा कि खरगोन जिले में कई मांगे होते रहीं, जिला न्यायालय की मांग थी, आप काफ़ी नज़दीकी से जुड़े रहे उससे, कई कारण रहे जिनके कारण वो मांग पूरी नहीं हो सकी और आज भी बार बार जब भी बार एसोसिएशन के चुनाव होते हैं, एक तरह से जो अध्यक्ष के लिए खड़े होते हैं उनका यही प्रयास होता है कि जिला न्यायालय को यहाँ लाया जाए, लेकिन दशकों की मेहनत के बाद भी ये सफल नहीं हो पाया। इस परिस्थिति में और क्या कारण रहे जिला न्यायालय यहाँ नहीं आ सका और इन परिस्थितियों में क्या हम मेडिकल कॉलेज के लिए जो संघर्ष कर रहे हैं वो फलीभूत होगा?
देखिए, आपका ये जो कहना सही है कि लंबे समय से हम जिला न्यायालय के लिए प्रयास कर रहे हैं। मुख्य बात यह है कि जिला न्यायालय यहाँ पर इसलिए स्थानांतरित नहीं हो पा रहा है कि वहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर खड़ा है, वहाँ पर न्यायालय कार्यरत है। इसीलिए कोई भी शासकीय स्तर पर कोई भी कार्यालय अगर चल रहा है तो वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर उसको लाने में अत्यधिक कठिनाई होती है रही, और उसके लिए जो है अभिभाषक संघ लंबे समय से प्रयास कर भी रहा और निश्चित रूप से वो भी अंतिम स्टेज पे ही है और किसी भी क्षण वो कार्य पूरा होके जिला न्यायालय खरगोन में आ जाएगा, निश्चित है आएगा, ये बात भी सही है। अब रही आपकी मेडिकल कॉलेज की बात, तो हम शुरू से प्रयास कर रहे हैं। जिस प्रकार से खरगोन में हर्षवर्धन जी ने कहा था कि खरगोन जिला चिकित्सालय का जो है हम उन्नयन करके यहाँ मेडिकल कॉलेज बना रहे हैं, वो 2019 में उन्होंने कहा था। जब से ही हमारा यह प्रयास था कि मेडिकल कॉलेज खरगोन में ही प्रारंभ हो। इसके हम ये चाहते हैं कि शुरुआत जो है वो मेडिकल कॉलेज सारे कागज़ जो हैं खरगोन के ही बने, किंतु क्या है, राजनीतिक महत्वाकांक्षा ने जो खरगोन को जो अधिकार मिलना था वह अधिकार जो है कुछ अपने निजी स्वार्थों के कारण, राजनीतिक स्वार्थ के कारण, अपने निजी हित के कारण उसे अन्य स्थान पर स्थानांतरित करने का प्रयास किया जा रहा है। अभी उन्हें पूर्ण सफलता नहीं मिली है, इसीलिए अभी शासन की तरफ से कोई निर्णय आया नहीं है कि कहाँ पर स्थापित किया जाए। राशि जरूर कहीं आ, आ, दे दी गई है, लेकिन कहाँ पर का, कार्य होगा इस संबंध में अभी कोई स्पष्ट नहीं है। इसीलिए हमारी मांग ये है कि जिस प्रकार से खरगोन के लिए योजना बनी थी और पूरी खरगोन के ही योजना अनुसार दिल्ली में प्रस्ताव भी गया था और यहाँ पर वो स्थापना के लिए प्रयास हुए थे, तो वो जहाँ वास्तव में जहाँ अधिकार है खरगोन नगर का, वो अधिकार खरगोन नगर को मिलना चाहिए। अगर एक बार वो यहाँ से और कहीं चला गया तो निश्चित रूप से उसे खरगोन में पुनः वापस लाने में अत्यधिक कठिनाई होगी, अत्यधिक प्रयास करना पड़ेंगे। इसीलिए अभी शुरुआती दौर है और खरगोन सबसे योग्य स्थान है, सभी ब्लॉक के बीच में है, यातायात के साधन है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या भी है और सबसे ज़्यादा मरीज भी आते हैं और सबसे ज़्यादा आवश्यकता खरगोन को ही है। इसीलिए जो है मेडिकल कॉलेज खरगोन में ही होना चाहिए और जो खरगोन का हक है वो उसे मिलना चाहिए।
सुधीर जी, आपने सही कहा कि जहाँ सबसे ज़्यादा उपयुक्त हो उस किसी भी स्ट्रक्चर को संचालन करने वाली जगह, वहीं पर उसकी स्थापना भी होना चाहिए। अमित जी, ये जो संघर्ष समिति मेडिकल कॉलेज को लेकर के प्रयास कर रही है कि इसकी स्थापना खरगोन जिला मुख्यालय पर ही हो, इसमें आप स्वयं युवा हैं और युवाओं के बीच में आप आते आते रहे हैं, आपका जीवन संपर्क है। इस संघर्ष समिति में युवाओं की भूमिका सुनिश्चित करने के लिए क्या प्रयास किए जा रहे हैं और किस हद तक सफलता मिल रही है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि खरगोन जिला अपने आप में एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान रखने वाला जिला है। कारण क्या है, यहाँ पे कृषि जो है और कपास का जो कपास और गेहूँ चावल का जो इतना बड़ा बिजनेस है, यहाँ से हर कपास, गेहूँ, चावल वगैरह, गेहूँ बाहर जाता है। पर सबसे बड़ी ये विडंबना है कि खरगोन शहर को या खरगोन ज़िले को इतनी बड़ी कोई सुविधाएँ नहीं मिल पाई है जिससे कि बाहर के लोग यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट करें या कोई चीज़ है। मेरा ये कहना है कि मेडिकल कॉलेज जो है उसको खरगोन शहर में स्थापित किया जाना चाहिए और इसमें युवाओं की भागीदारी ऐसी है कि हमने एक एक अभियान चलाया है कि मेडिकल कॉलेज में अधिक से अधिक युवा जुड़े। हमने कई राजनीतिक पार्टियों से और उनके छात्र संगठनों से भी संपर्क किया है और उनको ये बोला है कि भाई राजनीति अपनी जगह पे है, सबसे पहले हमको हमारे शहर के लिए, हमारे ज़िले के लिए हमको कुछ करना है। तो खरगोन शहर में मेडिकल कॉलेज आएगा तो हमारे खरगोन शहर को आज राष्ट्रीय लेवल पे पहचान मिलेगी और अधिक से और खरगोन शहर का विकास होगा, ये हमारी सोच है।
हाँ अमित जी, आपने जो बताया कि खरगोन जिला जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विख्यात है, क्योंकि यहाँ पे कॉटन और अन्य जो भी फसलें हैं उसको लेकर के एक बड़ी मात्रा में यहाँ पैदावार होती है, लेकिन फिर भी उसकी प्रोसेसिंग को लेके या उसके उसको यहीं पे कुछ प्रोडक्ट तैयार हों उसको लेकर के आज तक कोई प्रयास नहीं किए गए। हम एक बड़े उत्पादक हैं लेकिन हम निर्माता नहीं हैं, ये कहीं ना कहीं हमें कमी है। और इससे हमारे क्षेत्र में आप जैसा कि जानते हैं उद्योग से जुड़े हुए हैं, बेरोजगारी भी जो हमारे यहाँ पर है वो कंट्रोल में नहीं हो पा रही है। आ, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा सुधीर जी कि संघर्ष समिति जो है वो किस कदम दर कदम काम कर रही है और आने वाले समय में वो क्या तैयारियाँ कर रही है ताकि वो शासन के सामने एक मजबूत पक्ष अपना रख सके, शहरवासियों का मजबूत पक्ष रखे कि जिला मुख्यालय पर ही मेडिकल कॉलेज की अनिवार्यता क्यों है, क्या तैयारियां की जाए?
देखिए देखिए हमने जो है ये खरगोन में स्थापित मेडिकल कॉलेज यहाँ खरगोन में स्थापित हो, इसके लिए ये आवश्यक है कि पूरे खरगोन नगर में और उसके आसपास के क्षेत्रों में जन जागरण हो। कारण एक व्यक्ति की आवाज़, एक समिति की आवाज़ सुनता नहीं है, लेकिन अगर सभी समाज, पूरा समाज जो है इकट्ठा होकर अगर आवाज़ उठाएगा कि मेडिकल कॉलेज खरगोन में ही स्थापित होना चाहिए, तो इसके लिए ये आवश्यक है कि पूरे खरगोन नगर में और उसके आसपास जो ब्लॉक है या जो जो भी महसूस करते हो कि वास्तव में खरगोन में मेडिकल कॉलेज होना चाहिए, वो उनके बीच में जन जागरण के लिए जो हमने प्रारंभिक स्तर पे अभी कुछ समितियां बनाई हुई है, अभी वो समितियों ने कार्य प्रारंभ किया है। उसके बाद जो है हम सोशल मीडिया के माध्यम से, वास्तव में आज की स्थिति में सोशल मीडिया बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है और उस प्लेटफॉर्म के आवाज़ जो है आम जनता तक भी जाती है और प्रशासन तक भी जाती है। तो हम अभी वर्तमान में सोशल मीडिया के माध्यम से पूरा जन जागरण कर रहे हैं। साथ में हमने जो है अभी अलग-अलग समूहों में प्रशासन को ज्ञापन देने का कार्य प्रारंभ किया है और उसके लिए हम एक बड़ी टीम खड़ी करना चाहते हैं। और वास्तव में ये कोई आगे चल के बहुत बड़ा आंदोलन बने, इसके लिए हमें बहुत सारे लोगों को जोड़ना पड़ेगा और ये सभी लोग जब जुड़ के एक स्थान पर संगठित होंगे तो निश्चित रूप से यह जनजागरण के माध्यम से ही संभव हो सकेगा। तो हमने सोशल मीडिया पे भी अलग-अलग ग्रुप बनाए हैं, ट्विटर पे चल रहा है और हम जो बात उठा रहे हैं वो आम समाज उसको समझ रहा है और महसूस भी कर रहा है। आज भले ही समाज उस स्थिति में नहीं आया है कि वह पूरा जन आंदोलन के रूप में खड़ा हो जाए, अभी वर्तमान में कोरोना की स्थिति है, इसलिए हम भी चाहते हैं कि जन जागरण अभी हमारा व्यवस्थित हो जाए, हर व्यक्ति को खरगोन के हर व्यक्ति को यह एहसास हो जाए कि वास्तव में अगर हमने खरगोन के लिए मेडिकल कॉलेज की मांग नहीं की तो फिर निश्चित रूप से हम भविष्य में बहुत आगे पिछड़ जाएंगे और इतने पिछड़ जाएंगे कि आज हम जब दूसरे ज़िलों को देखते हैं, प्रदेश के दूसरे स्थितियों में देखते हैं, तो हम अपने आप को नग, बिल्कुल नगण्य पाते हैं। तो जब तक कोई बड़े प्रोजेक्ट खरगोन में नहीं आते हैं या बड़े संस्थाएं नहीं आती, जब तक खरगोन का विकास संभव नहीं हो सकेगा। केवल व्यापार यहाँ अच्छा है, सब कुछ है, लेकिन बड़े बड़े उद्योग जब तक नहीं आते हैं, बड़ी बड़ी संस्थाएं नहीं आती, जब तक खरगोन का पूरा विकास संभव नहीं है। तो हम जो है अभी अभियान चला रहे हैं, जन जागरण चला रहे हैं, उसके बाद में समय आने पर आंदोलन भी होगा और रैली भी निकलेगी, धरना भी होगा। और हम मुख्य रूप से जो राजनीति के कर्ता धर्ता लोग हैं उन पे एक दबाव बनाकर उनसे भी चाहते हैं कि खरगोन के हित में वो भी काम करें, वो भी चाहते हैं कि खरगोन के हित के लिए हम काम करें, लेकिन उनकी राजनीतिक मजबूरियां भले ही हो सकती है, बाकी निश्चित रूप से जब खरगोन पूरा आवाज़ उठाएगा तो उन सभी को भी खरगोन की जो मांग है उसको पूरा करना जरूरी होगा।
तो सुधीर जी, मैं आपको रोकना चाहूँगा कि राजनीतिक मजबूरियां, ये हमारे यहाँ और भी मेहमान आए, उन सभी लोगों ने जब भी राजनीतिक ये जनप्रतिनिधियों की बात आई, पार्टी के लोगों की बात आई, तो उन्होंने कहा उनकी राजनीतिक मजबूरियां। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जनता के बीच में से जनता के द्वारा चुने गए वो प्रतिनिधि जो आज सत्ता में या विपक्ष में बैठे हैं, वो जनता के बीच से, जनता के पावर से, जनता के वोट से ही ऊपर चढ़ के आते हैं और उसके बाद वो जनता की जनभावना को भूल करके अपनी राजनीतिक जो भी सेवा भक्ति है उसको उसके पीछे लग जाते हैं। इस स्थिति में वो बेचारी जनता किसके पास जाए? वो हमेशा जन इनकी राजनीतिक मजबूरियों का ईंधन बन करके हमेशा सुविधाओं से वंचित रह जाती। तो आखिर कब तक इन राजनेताओं की राजनीतिक मजबूरियों का भार आम जनता ढोएगी?
अनिल जी, आपकी बात बिल्कुल सही है कि जो भी नेता है वह जब तक जनता का समर्थन नहीं मिलेगा वो सत्ता तक नहीं पहुंचेगा। सत्ता आने के बाद में ये बात निश्चित रूप से आपने बिल्कुल सही कहा है कि वह जन भावनाओं की सदा अवहेलना करता रहा है। और खरगोन के मामले में तो ये रहा है कि आज जो भी स्थिति है उसके पहले से भी जो जो भी विधायक रहे या सांसद रहे, उन्होंने कभी भी खरगोन की जन भावनाओं को आदर किया ही नहीं है। वो इसीलिए नहीं किया है कि खरगोन के नागरिक आवाज़ उठाना जानते नहीं है। तो ये जब तक खरगोन के नागरिक आवाज़ उठाना, अपना अधिकार मांगना नहीं सीखेंगे, जब तक राजनेता जो है अपनी राजनीतिक मजबूरी की चादर ओढ़कर खरगोन का इसी प्रकार से शोषण करते रहेंगे और ये निश्चित रूप से ये जो पुरानी परंपरा है वो समाप्त होगी और समाज अब आवाज़ उठाना सीख गया है। अब इनकी राजनीतिक मजबूरियों को अलग रखना पड़ेगा और खरगोन के हित में काम करना पड़ेगा, नहीं तो आगे भविष्य में इसके उन्हें गंभीर परिणाम भी भुगतने होंगे।
ये सुधीर जी, आपने स्पष्ट बात कही और एक अधिवक्ता, एक अच्छे वक्ता होने पर होने के साथ साथ आपने ये जो आम जनता के आज जो वो जो सुनना चाहते थे वो चीज़ें आपने उन रखी और साथ ही एक चेतावनी भी है खुली राजनेताओं को, वो भली सत्ता में बैठे हों विपक्ष में बैठे हों, कि अगर उन्होंने जन भावना की अवहेलना की तो इसके गंभीर परिणाम भुगतना पड़ेंगे, जो कि अभी सुधीर जी ने स्पष्ट कर दिया। अमित जी, ये ही मैं सवाल आपसे भी करना चाहूँगा कि समय आने पर जब भी ऐसी कोई बात होती है, राजनीतिक नेता जितने भी हैं वो हम पक्ष और विपक्ष सभी की बात कर रहे हैं, इसमें कोई नहीं, क्योंकि एक ये जन आंदोलन है, ये आम जनता के लिए है।
राष्ट्रीय नेता यहाँ पर आते हैं खरगोन में, या स्थानीय नेता हो या क्षेत्रीय नेता हो, जब भी वो मंच पर खड़े होते हैं आदिवासियों का नाम लेके, दलितों का नाम लेके उनके आंखों से आंसू निकल आते हैं। मध्यप्रदेश में अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग का एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो निमाड़ क्षेत्र में निवास करता है और निमाड़ से लगे हुए अंचलों में अलीराजपुर झाबुआ में निवास करता है। बावजूद उसके इन नेताओं को मैं यही कहूँगा कि शब्द आज की क्या शर्म नहीं आती, कब तक उनका नाम लेके आंसू ढालते रहेंगे, उनको वो सुविधाएं कब देंगे? आज कोरोना में कितनी जानें गई, क्या उसके बाद भी उनका दिल पसीज नहीं रहा है? क्या उसके बाद भी उनको नहीं लग रहा है कि इस क्षेत्र के आदिवासियों के लिए, उन गरीबों के लिए जिनके पास आज दो जून खाने की रोटी खाने का पैसा नहीं है, वो कहाँ से दवाई लाएंगे, कहाँ से वो उच्च किस्म की जो स्वास्थ्य सेवाएं उनको मिलेगी? भले ही आयुष्मान कार्ड उनके पास है, लेकिन अमित जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि कई लोग ऐसे हैं कि उस आयुष्मान कार्ड को ले करके वो एम्बुलेंस करके इंदौर अपने घर के पेशेंट को भर्ती नहीं करा सकते। भर्ती करा देते हैं तो वहाँ उनकी भोजन की तकलीफें पैदा होती हैं, बहुत सारी समस्याएँ हैं। सिर्फ एक कार्ड कार्ड से ही उनकी समस्या हल नहीं हो जाती। जब तक वो सुविधाएँ उनके घर के नज़दीक नहीं आएगी तब तक उन आदिवासियों का भला नहीं हो सकता। क्या ये नेताओं को समझ में नहीं आती?
मैं सुधीर जी की बात से बहुत सहमत हूँ कि जब तक पब्लिक जागरूक नहीं होगी, जब तक ये नेता ऐसे ही नोचते रहेंगे। मैं सभी पार्टियों की बात करता हूँ, चाहे कोई भी हो राजनीतिक पार्टी। मेरा ये मतलब है कि जब तक हम खुद सक्षम होकर अपनी बात नेताओं तक नहीं पहुंचाएंगे कि भाई हमारे को ये तकलीफ़ है, और आए दिन मैं देख रहा हूँ, <clears throat> ये कोरोना काल भी मैंने देखा है, कोरोना काल में मैंने खुद ने भी सेवाएं दी है, या पूरा शहर जानता है इस चीज़ को, मैंने खुद ने भी सेवाएं दी कि आज गरीब आदमी की कोई सुनवाई नहीं है। आज किसी नेता का फ़ोन लग जाता है तो उसको भर्ती कर लेते हैं हॉस्पिटल।
हाँ अमित जी मैं आपको रोक रहा हूँ। बहुत विषम परिस्थितियों में आपने इस खरगोन शहर में निःशुल्क ऑक्सीजन उपलब्ध करवाई थी आपने और आपके मित्रों ने मिल करके, और उसके लिए हम चैनल की ओर से आपको साधुवाद भी देते हैं। लेकिन बात जो हम सवाल किया था आपसे वहीं आ जाती है कि क्या ये जिम्मेदारी उन जनप्रतिनिधियों की नहीं है जिनको एक अपना एक विश्वास, अपना आत्म बोल, बोला जाए कि पूरी तरह से अपनी आत्मा निचोड़ के एक वोट के रूप में देते हैं, उनकी आत्मा आखिर क्यों नहीं पसीजती इनके दुखों को देख करके?
देखिए अनिल जी, बात यह है कि जब तक जनता जागरूक नहीं होगी, जब तक ये नेता ऐसी ही तानाशाही करते रहेंगे। मेरा आज सबसे कहने का मतलब है कि हर आदमी बोलता है कि मेरे पास बोलने के लिए जगह नहीं है, प्लेटफॉर्म नहीं है। अरे ये आपके पास सबसे बढ़िया हथियार है सोशल मीडिया। आप सोशल मीडिया पे एक पोस्ट डालिए, किसी के भी खिलाफ आवाज़ उठाइए, उसको 100 लोग लाइक करेंगे, 200 लोग लाइक करेंगे, अब प्रशासन तक, जनता तक आपकी बात जाएगी। हम खुद भी शहर की कोई समस्या आती है, जिले की कोई समस्या आती है, राष्ट्र में कोई समस्या आती है, हम बिल्कुल उसका विरोध करते हैं, पक्ष भी रखते हैं, विपक्ष भी तर्क वितर्क दोनों करते हैं। पर हर आदमी कभी खुद के मन से सोच ले कि मुझे करना है, मैं अकेला हूँ, मेरे साथ सौ लोग और इकट्ठे हो जाएंगे। ऐसे ही हम मेडिकल कॉलेज के लिए आज पहले दिन से हम चार लोग इकट्ठे हुए हैं, आज चार चार लोगों के अलावा आज खरगोन शहर की आधी जनता हमारे साथ खड़ी है। हमको गाँवों से भी समर्थन मिल रहा है और ये बोला जा रहा है कि आप आगे बढ़िए, आप हमें मार्गदर्शन दीजिए, आप बताइए क्या करना है और ये किसी भी हाल में मेडिकल कॉलेज खरगोन में लाएंगे। ये हमारी जागरूकता का ये परिणाम रहेगा, ना तो किसी नेताओं, नेता का कोई इसमें हस्तक्षेप रहे।
सुधीर जी, अमित जी, आपने जिस प्रकार से जो भी जनता के सवाल आज हम जो आपके सामने सवाल रख रहे हैं, ये सवाल जनता के मन में उमड़ घुमड़ रहे हैं और वही हम उनके ही सवालों का जानने का प्रयास कर रहे हैं आप लोगों के माध्यम से कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। और काफ़ी बेबाक आपने जो भी इसके जवाब दिए, एक बेबाकी से जवाब दिए और यही बेबाकी जनता भी सुनना पसंद करती है। वो भी चाहती है कि स्पष्ट रूप से एक राय उनके सामने आए, स्पष्ट रूप से राजनी-, राजनीति में जो लिप्त हैं या जो आज जनप्रतिनिधि बन के बैठे हैं उनकी सोच क्या है खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर। तो ये चर्चा यूं ही जारी रहेगी। वक्त एक ब्रेक का, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए S W twenty four news Madhya Pradesh.
Netaji हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
SW24news के नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। इस समय हम बहस कर रहे हैं खरगोन शहर में मेडिकल कॉलेज की स्थापना पर। इसको बहस का रूप न लेकर एक परिचर्चा के रूप में ले, क्योंकि ये हम जो यहाँ पर सवाल कर रहे हैं और जो जवाब आप यहाँ सुन रहे हैं हमारे अतिथियों से, ये आम जनता के मन में जो विचार हैं पनप रहे हैं, जिनका वो जवाब सुनना चाह रहे हैं, वही हम उन लोगों से आपसे चर्चा करवा रहे हैं जो संघर्ष समिति से जुड़े हुए हैं और मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर निरंतर प्रयासरत हैं। हमारे बीच उपस्थित हैं वरिष्ठ एडवोकेट सुधीर कुलकर्णी जी, युवा नेता एवं युवा उद्योगपति अमित जैन जी। अमित जी, हमने अभी तक जो चर्चा करी राजनीतिक पक्ष की भूमिका को लेकर, उसमें यही सामने आया कि आम जनता जो है वो दबाव बनाए, लेकिन कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं वर्तमान जो परिस्थितियां बन रही हैं उसमें राजनीतिक पक्ष, सत्ता पक्ष ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर मध्यप्रदेश शासन चाहे तो वो स्वयं आम जनता की जनभावनाओं का सम्मान करते हुए जिला प्रशासन से एक प्रस्ताव बुलवा सकता है और इस पूरे जो भी वाद विवाद चल रहा है इसको विराम दे सकता है। क्योंकि अभी कुछ ही दिनों पहले उज्जैन में भी एक मेडिकल कॉलेज का भूमि पूजन हुआ है, तो मुख्यमंत्री स्वयं एक बड़ी भूमिका का निर्वहन करते हुए आगे आएँ और खरगोन के लिए मेडिकल कॉलेज जिला मुख्यालय पर स्थापित करने की एक घोषणा कर दें, इससे उनका खुद का ही सम्मान बढ़ेगा, मैं समझता हूँ।
देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि इस कोरोना काल में मध्यप्रदेश की भाजपा सरकार पूरी तरीके से नाकाम रही।
कोई मतलब नहीं, किसी को ना बेड, हॉस्पिटल से में बेड मिले ना इंजेक्शन मिले। कई लोग आ, काल की गाल में समा गए हैं। मुख्यमंत्री महोदय सिर्फ वाहवाही लूटने में लगे हैं, इसके अलावा कोई काम नहीं किया उनने। मेडिकल कॉलेज उज्जैन की आप बात कर रहे हैं तो आनंद फानंद में पब्लिक को दिखाने के लिए कि हाँ मैं अब कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। अरे आगे आके खरगोन का करे ना कि हम ठीक है भाई, हर ज़िले में मैं मेडिकल कॉलेज देने की घोषणा करता हूँ। मैं केंद्र से नरेंद्र मोदी जी की सरकार से मांग करूंगा कि मैं मध्यप्रदेश के हर ज़िले मुख्यालय पे एक मेडिकल कॉलेज खोलूंगा, स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी करूंगा ताकि यहाँ असुविधाओं के अभाव में किसी की मृत्यु ना हो, अच्छा इलाज मिले। पर नहीं, मुख्यमंत्री महोदय सिर्फ कोरी हवा हवाबाजी के अलावा कुछ नहीं किया उन्होंने।
लेकिन अमित जी, ये तो ठीक है, उसका एक ये कोरोना वाला पक्ष है, लेकिन खरगोन शहर की जनता भी और यहाँ के जनप्रतिनिधि भी वो तब जागे जब पता चला कि कोरोना में मेडिकल कॉलेज की उपयोगिता क्या है। अगर मेडिकल कॉलेज होती तो एक बड़ा चिकित्सकीय स्टाफ मिलता, बहुत सारी हमको वो दवाएं मिलती जिनकी बहुत कम मात्रा में, अल्प मात्रा में हमको यहाँ प्राप्त हो पाई और कई लोगों को अपनी जान गंवाना पड़ा। लेकिन अगर वो सुपर स्पेशलिटी जो व्यवस्था होती मेडि-, मेडिकल क्षेत्र की, तो हम काफ़ी जानें बचा सकते थे। उस समय हमारे लोगों को, जनप्रतिनिधियों को लगा कि अरे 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 ये तो गलत हो गया है। तो कुल अमित जी, ये एक तरह से देखा जाए तो जब आग लगी तब कुआं खोदने बैठे।
देखिए, प्रदेश में सत्ता भाजपा की है और वहाँ से सुविधाओं के अभाव में कुछ भी नहीं मिला, इसी के चलते लोगों को अपनी जान गंवाना पड़ी।
नहीं, इसमें मैं अमित जी आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि कांग्रेस उस समय कमलनाथ सरकार बैठी हुई थी और त, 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 वर्तमान विधायक तत्कालीन चिकित्सा शिक्षा मंत्री थी डॉक्टर विजय लक्ष्मी साधो, वो महेश्वर ले गई। उस समय स्थानीय विधायक ने भी कोई विरोध नहीं किया, स्थानीय जनता ने कोई विरोध नहीं किया, सांसद ने कोई विरोध नहीं किया। लेकिन कोरोना काल में जब उन्होंने देखा कि आखिर मेडिकल कॉलेज क्या चीज़ होती है, जब सबको ये पता लगा तो वो महेश्वर से खरगोन जिला मुख्यालय की बात करने लगे। तो इतनी आखिर देर क्यों लगी, जागने में इतनी देर क्यों लगी?
देखिए, क्या है कि मेडिकल कॉलेज खरगोन निमाड़ की जनता ने तो कभी सोचा नहीं था कि हमारे को मेडिकल कॉलेज जैसी कोई सुविधाएं भी मिलेगी। मैं आपको अनिल जी बताना चाहता हूं कि इसके पहले भी खरगोन के लिए एक मेडिकल कॉलेज सेंक्शन हुआ था, जो खंडवा के सांसद महोदय और उनके मंत्री महोदय के द्वारा उसको खंडवा में स्थापित कर दिया कर दिया गया है। मेरे संज्ञान में आया ये चीज़। दूसरी बात है कि मेडिकल कॉलेज की फैसिलिटी खरगोन जिले के लिए दी है। आप हर्षवर्धन जी के लेटर पे ये स्पष्ट लिखा हुआ है, खरगोन कॉन्स्टिट्यूंसी मतलब लोकसभा क्षेत्र, ठीक है।
नहीं नहीं, आप आप थोड़ा सा ये वो वो गलत
हम हम ये आप मेरी बात सुन, एक मेरी बात खत्म हो जाएगी कुलकर्णी जी, मेरी बात खत्म हो जाने दीजिए।
जैसे ही Selda power plant, NTPC power plant जैसे सेलदा में आया, ये खरगोन जिले में ही, आज खरगोन जिले का नाम बिजली में जैसे वो चालू होता है तो बिजली के क्षेत्र में खरगोन जिले का नाम एक रोशन होगा पूरे पूरे राष्ट्र में। वैसे ही खरगोन खरगोन मेडिकल कॉलेज पहले वहाँ से सेंक्शन हुआ, उसको महेश्वर में, क्योंकि देखिए टीम तो दिल्ली से ही आई थी उसको और भोपाल से आई थी टीम कि भाई कहाँ उपयुक्त जगह है, तो उन्होंने उस जगह का चयन किया। पर चूंकि सत्ता बदल गई, उसके बाद मेरे संज्ञान में आया कि वो मेडिकल कॉलेज खरगोन से उठ के बड़वानी में चले गया है। बड़वानी में ज़मीनें देखी जा रही है, वहाँ के कलेक्टर इस पीआरओ ऑफिशियल लेटर दे रहे हैं कि भाई इतनी ज़मीन अधिग्रहण करना है। जब ये सब चीज़ें हुई और उस उस टाइम भी कोई कुछ नहीं बोला। उसके बाद में जैसे ये कोरोना काल आया, लोगों को मेडिकल की आवश्यकता पड़ी, जब लोगों के संज्ञान में आया कि यार खरगोन का मेडिकल कॉलेज तो यहाँ से उठ के बड़वानी चले गया है, फिर खरगोन जिले को क्या मिला? तो जब जागरूक हुए लोग और उसी टाइम पे खरगोन के विधायक महोदय को भी हमने बोला कि भैया ऐसी ऐसी बात है, उनने तत्काल प्रभाव से लेटर लिखा, मुख्यमंत्री महोदय से बात करी और उनने बोला है कि मैं मेरी जान लगा दूंगा।
बस मैं आप, आपसे यही सवाल करना चाहता हूँ कि ये जाने उस दिन कहाँ गई थी जब ये महेश्वर में स्वीकृत होकर घोषणा हो गई और कई महीने बीत गए, कई महीने बीत गए, तब तक कोई सुगबुगाहट तक नहीं रही।
देखिए मैंने अब जी देखिए मैंने मैं मैं आपको क्या बोलना चाह रहा हूँ कि ये पहले मैं कॉलेज खरगोन जिले के लिए आया था, दिल्ली से टीम आई थी, भोपाल से टीम आई थी, दिल्ली में प्रदेश की, दिल्ली में बीजेपी की सरकार है और उन्होंने इंस्पेक्शन किया कि हाँ ठीक है ये जगह उपयुक्त है, अगर उनको तकलीफ थी तो वहीं से मना कर देते। मेरा ये मतलब है कि खरगोन जिले में आ रहा था, खरगोन शहर में आना चाहिए था। हम भी खुद मांग कर रहे हैं, आज हम फ्रंट लाइन पे आके मांग कर रहे हैं कि खरगोन शहर में आना चाहिए थी जो चीज़, वो खरगोन जिले में जा रही थी, मतलब महेश्वर विधानसभा क्षेत्र में। उसके बाद वहाँ से भी उठ के वो बड़वानी चले गए। ये कौन ये कौन सी न्याय हुआ खरगोन जिले के साथ में, मुझे ये बताइए। उसके बाद हमारे विधायक महोदय रवि जोशी जी ने बड़ी तत्काल तत्परता दिखाई और तत्काल प्रभाव से लेटर लिखा और उन्होंने बोला कि मैं आप लोगों के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ा हूँ, आपको जहाँ मेरी ज़रूरत हो, भोपाल चलना हो, दिल्ली चलना हो, मैं स्वयं मेरे खर्चे से ले जाने को तैयार हूँ सबको। और मुख्यमंत्री के सामने ये ये मांग रखेंगे कि खरगोन शहर को या मेडिकल कॉलेज में, क्योंकि यहाँ पे सुविधाएं हैं। आपने कौन सी टीम से सर्वे कराया था, वो टीम भी गलत है कि कैसे हुआ ये आप देखिए। और खरगोन शहर के विधायक महोदय मेडिकल कॉलेज खरगोन लाने के लिए बहुत तत्पर हैं और आप आगे आपको इसके रिजल्ट भी दिखेंगे।
सुधीर जी, इस विषय पर आप कुछ कहना चाह रहे थे?
आपने, मैं समझता हूँ जैन साहब ने जो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है उनका पत्र देखा नहीं है। अगर देखते तो मैं निश्चित रूप से ये उनके पत्र में स्पष्ट लिखा हुआ है कि आपके जिला चिकित्सालय के उन्नयन करके उसको मेडिकल कॉलेज का दर्जा दिया जा रहा है।
तो स्पष्ट रूप से वो महेश्वर में है नहीं। उस पत्र में ही ये स्पष्ट प्रतीत हो रहा है कि खरगोन जिला चिकित्सालय का उन्नयन करके उसे मेडिकल कॉलेज का दर्जा दिया जा रहा है। वास्तव में खरगोन के लिए सबसे दुर्भाग्यपूर्ण बात ये रही कि उस बीच में कमलनाथ सरकार आ गई। ये खरगोन के लिए दुर्भाग्य की बात है। कारण क्या हुआ कि स्वास्थ्य मंत्री जो है विजय लक्ष्मी साधो थी निश्चित रूप से, और कोई भी अधिकारी, मैं समझता हूँ कलेक्टर हो, कोई भी आईपीएस हो, वो संबंधित मंत्री के किसी भी बात की अवहेलना कर नहीं सकता। जो टीम आई, वो टीम जो आती है, वो जो अधिकारी जो बताते हैं उस अनुसार कार्य करते हैं। कोई उनको पूरे जिला में घुमाया नहीं गया, सब कुछ देखा नहीं गया। तो जैसा अधिकारियों ने बताया वैसा उस टीम ने अपनी टीप कर दी और सब कुछ कर दी। वास्तव में खरगोन जिले के लिए ही सब कुछ हुआ था, किंतु जो मंत्री महोदया थी उसने खरगोन के साथ अन्याय किया और खरगोन के साथ अन्याय किया। उस समय हमारे खरगोन के विधायक भी खामोश बैठे रहे। महत्वपूर्ण बात यह रही, वो आज जरूर पत्र लिख रहे हैं, किंतु पत्र में यह बात खुले रूप से नहीं लिख रहे कि जिला मुख्यालय खरगोन पर खोला जाए। वो हाँ, सांसद भी, सांसद जी ने उसके पहले जरूर पत्र लिखे थे कि अब खरगोन में प्रारंभ कीजिए।
सांसद भी खामोश थे तब।
उसी संदर्भ में उन्होंने पत्र भी लिखा था, लेकिन जब ये उठ जब ये उठ के महेश्वर गया तो उस समय फिर सांसद महोदय भी खामोश हो गए।
फिर बड़वानी में ज़मीनें क्यों देखी जा रही है?
कारण जो कुछ भी रहा हो, किंतु यहाँ पर मैं तो ये कहूँगा कि सीधी सीधी जो है आ, मतलब ये कहें कि सीधी सीधी जालसाजी हो गई, जालसाजी हो गई। आप जो सेंक्शन अमाउंट देखेंगे उसमें भी महेश्वर, मंडलेश्वर और कोष्टक में खरगोन लिखा हुआ है। तो ये खर, खरगोन कोष्टक में लिखना यह दर्शा रहा है कि वास्तव में संबंधित अधिकारी और मंत्रियों ने खरगोन के पास में ही कहीं महेश्वर को बताया कि कुछ ही किलोमीटर दूर है, इसीलिए वो अमाउंट आज भी खरगोन के लिए मंजूर हुआ है। और ये सब बातें आने के बाद ही जो खरगोन की जनता चेती है कि वास्तव में केंद्र सरकार की मंशा जो है खरगोन मुख्यालय पर ही मेडिकल कॉलेज खोलने की रही थी। अब उसको कुछ स्वार्थी लोगों ने वहाँ ले गए, वहाँ से और कहीं जाने की सुन रहे हैं। अभी ऑन रिकॉर्ड उस बारे में कुछ आया नहीं है, किंतु कि, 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 किंतु हाँ, आप आपकी बात ये सही है कि ज़मीन देखी है, वो भी सब कुछ आया।
पेपर में आ चुका है, पीआरओ पीआरओ ने निकाल दिया है कुलकर्णी जी। हाँ, पीआरओ एक सरकारी संस्था है, पीआरओ बड़वानी ने लेटर दिया कि भैया ये मेडिकल कॉलेज के लिए यहाँ पे जगह देखी हमने।
आ, आ, नहीं नहीं नहीं, आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पर तो ज़मीन का अलाटमेंट भी कर दिया था।
जी।
कलेक्टर ने दो दिन में चुनाव करके विजय लक्ष्मी साधव के दबाव में अलाटमेंट भी कर दिया। आखिर में सारे जो कलेक्टर और सारा जो आईपीएस अधिकारी है, ये मंत्रियों के और विधायक सांसद के निर्देशानुसार ही कार्य करते हैं। ये कारण प्रैक्टिकली ये है कि ज़मीन पे क्या काम होना है वो तो नहीं देखते हैं। जो मंत्रियों ने कहा, जो संतरियों ने कहा, वो सब काम हो जाते हैं। तो वास्तव में खरगोन के संबंध में तो मंत्रियों ने प्रशासनिक अधिकारी को और केंद्र के अधिकारियों को गुमराह किया। गुमराह करने के बाद भी जो है हमारे माननीय विधायक खामोश बैठे रहे और आज भी खामोश है। जब हम सोशल मीडिया का दबाव बना, जब वो शाम को आके उन्होंने घोषणा करी और उस दिन भी दिन भर दबाव, लेकिन खरगोन जिला मुख्यालय पे हो, इस संबंध में हमारे खरगोन के विधायक भी खामोश है। और मैं फिर कहता हूँ कि ये खामोशी जो है खरगोन के लिए संबंध में अगर खामोशी इसी प्रकार बनी रही और मेडिकल कॉलेज और चला गया तो मैं समझता हूँ उनके लिए भी बहुत घातक परिणाम होंगे। इसीलिए सभी राजनेताओं को जो सत्ताधीश हैं, अगर निश्चित रूप से अगर खरगोन के साथ अन्याय होगा तो निश्चित रूप से सांसद, विधायक और जो आसपास के विधायक हैं उसके गंभीर परिणाम होंगे। और खरगोन की जनता अब समझने लगी है कि आप मुंह में से क्या बोल रहे हैं और कागज़ों में क्या चला रहे हैं। तो जो मुंह से बोल रहे हैं आप खरगोन खरगोन के बारे में, तो कागज़ों में भी चलाइए। हमने हमारी समिति ने मांग करी थी कि आप एक स्पष्ट लिख के दीजिए, जैसा भगवानपुरा विधायक केदार डाबर जी ने लिख के दिया, मैं उनका सम्मान करता हूं कि उन्होंने वास्तविकता के साथ में खड़े होकर ये कहा कि नहीं खरगोन जिला मुख्यालय पर होना चाहिए। ऐसी बात खरगोन के विधायक क्यों नहीं दमदारी से कर रहे हैं? कहीं ना कहीं उन पर भी दबाव है, पार्टी का दबाव है। तो मैं समझता हूँ दबाव से हटके खरगोन के हित में उनको काम करना चाहिए। मेरा ये विश्वास है आज नहीं तो कल निश्चित रूप से वो करेंगे, अभी नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब जन, जन भावनाएं खड़ी होगी तो निश्चित रूप से वो भी खरगोन के लिए लिखेंगे, मेरा पूरा विश्वास है। और सांसद और खर, खरगोन विधायक दोनों खरगोन में ही मेडिकल कॉलेज के लिए सार्थक प्रयास करेंगे, कारण जन भावना यह कह रही है।
हाँ सुधीर जी, आपने जो कहा अभी फ़िलहाल में कि जनप्रतिनिधियों को जो सत्ता में बैठे हैं और विपक्ष में बैठे हैं उनको इस एक एकजुट होकर के इस कॉलेज को खरगोन जिला मुख्यालय पे लाने के प्रयास करना होगा। और सही अगर जन भावनाओं का निरादर होता है तो उसके परिणाम विपरीत ही होते हैं और वो राजनीतिक रूप से या सामाजिक रूप से जो भी है वो चीज़ें बाद में सामने आएगी। लेकिन वर्तमान में जो परिस्थितियाँ बन रही उसमें ऐसे एक ये संभावना, बड़ी मजबूत संभावना है कि सारे जनप्रतिनिधि धीरे धीरे एक मंच पर आ रहे हैं, जनता के साथ जुड़ रहे हैं, जन भावनाओं का धीरे धीरे वो समझ रहे हैं कि ये कितनी मजबूत और प्रबल हैं, इस बार इनको संभाल पाना मुश्किल है और इसलिए जन भावना के अनुरूप ही जनप्रतिनिधि कार्य करने का सोच रहे हैं। लेकिन जैसा कि अमित जी ने बताया कि राजनीतिक मजबूरियां सही है, राजनीतिक मजबूरियां प्रजातंत्र में होती हैं नेताओं की, तो वो राजनीतिक मजबूरियों से भी एकदम से पिंड नहीं छुड़ा सकते। अपने संगठन और सत्ता या विपक्ष में जो भी नेता बैठे हैं, जो उनकी नीति है उसके अनुसार ही उनको घोषणाएं करना पड़ रही है। लेकिन धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि जो जन आंदोलन है, जो संघर्ष समिति का जो प्रयास है वो सफलता की ओर बढ़ रहा है। और हमारे जो आज के दोनों मेहमान हैं, अमित जैन जी और कुलकर्णी जी दोनों ही संघर्ष समिति का हिस्सा हैं, लेकिन आज वो जिस प्रकार से बेबाकी से अपने विचार रख रहे हैं, बहुत ज़रूरी है कि हर व्यक्ति मंच पर से सामाजिक रूप से बेबाकी से विचार करे। अब पर्दे के पीछे छुप करके कुछ भी बोलना या मुंह चुप्पी साध कर बैठने का समय नहीं है। अगर यही रहा तो जिला मुख्यालय से ये कॉलेज कहीं और जा सकता है, क्योंकि थोड़ी सी भी ढिलाई अगर रही तो कोरोना को आपने देखा है कि थोड़ी सी भी ढिलाई <laughs> जब तक नहीं आती है दवाई, तो वही स्थिति है कि जब तक मेडिकल कॉलेज नहीं आता है इस संघर्ष में कोई ढिलाई ना हो। हाँ अमित जी, अभी जैसा कि सुधीर जी ने एक आरोप लगाया, और आरोप क्या है, कहीं ना कहीं हमको सच्चाई दिखती है कि जो जिनके हाथ में आज पावर है, जिनके हाथ में आज सत्ता है, और जो भी जनप्रतिनिधि बन के बैठे हैं, भले वो विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं, वो सभी स्टेटमेंट दे रहे हैं, सभी बता रहे हैं, अनऑफिशियल रूप से वो पूरी तरह से इस चीज़ को स्वीकार कर रहे हैं। मेरे सामने भी कई बार कई मैंने जनप्रतिनिधियों से चर्चा की जो निर्वाचित हैं, उन लोगों ने अनऑफिशियल रूप से इस चीज़ को स्वीकार किया कि जिला मुख्यालय पर ही सबसे उपयुक्त होगा मेडिकल कॉलेज की स्थापना। लेकिन राजनीतिक मजबूरी अब बहुत लंबा समय गुजर चुका है, तो इस मजबूरी से उभर कर उन्होंने एक मंच पर आना चाहिए। जनता स्वयं देखना चाहती है एक मंच पर, और मैं समझता हूँ कि जब इस पक्ष और विपक्ष, जो कि मध्यप्रदेश में भाजपा और कांग्रेस दो ही हैं एक दूसरे का, और पक्ष विपक्ष अभी तक के राजनीतिक इतिहास में रही हैं, तो अगर वो एक मंच पे जनता के लिए आती हैं और वहाँ से कोई वक्तव्य जारी होता है एक रूपता लिए हुए, तो एक बहुत बड़ी बात होगी। और समय आ गया है, अब ये कर देना चाहिए। क्या कारण है बार बार ये?
देखिए अनिल जी, बात यह है कि अब जनता जागरूक हो गई है। खरगोन विधायक महोदय का भी स्पष्ट कहना है मेरे माध्यम से कि आप लोग जहाँ मुझे खड़ा करना चाहो, जहाँ मुझे बुलाना चाहो, मैं वहाँ आने के लिए तैयार हूँ। ये बात नहीं है कि वो खरगोन शहर में नहीं खुले, इसके पक्ष में नहीं है। वो चाहते हैं कि हंड्रेड परसेंट खरगोन शहर में ये खुले और मेरी विधानसभा या आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों को इसका पूरा लाभ मिले। आपको आगे मैं बताऊंगा और आगे आप खुद देखेंगे कि हाँ, खरगोन विधायक ने, रवि जोशी जी ने इसके लिए क्या प्रयास किए और क्या नहीं किए। वो तो खुद बोल रहे हैं कि मैं मेरे खर्चे पे ले, ले जाने को तैयार हूँ संघर्ष समिति को, मुख्यमंत्री के सामने मैं धरना देने को तैयार हूँ, आप जैसा बोलो मैं वैसा करने को तैयार हूँ। आपको भविष्य में रिजल्ट दिखेंगे, आप देखिए। बशर्ते बशर्ते पत्र पत्र लिख चुके हैं, पत्र पत्र लिख चुके हैं, पर पत्र लिखना, अरे अरे कुलकर्णी जी पत्र लिख चुके हैं आपको, आप मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि मुख्यमंत्री जी के सामने बैठ के यही बोला जाएगा कि हमको खरगोन शहर में ही मेडिकल कॉलेज की अनुमति दे खोलने की और जल्दी से जल्द इस पर कार्रवाई करें।
तो पत्र लिख देना, वो पत्र लिख देना। हाँ, खरगोन मुख्यालय का पत्र लिखे, हमारी तो मांग ये है खरगोन मुख्यालय का पत्र लिखे।
नहीं, कुलकर्णी जी ये बात भी सही बोली सुधीर जी अभी अमित जी ने कि जब खरगोन विधायक स्वयं सशरीर मुख्यमंत्री के पास संघर्ष समिति के दल को ले जा करके मांग रखने को तैयार है, तो एक पत्र लिखना मैं समझता हूँ कोई बड़ी बात नहीं है, वो पत्र भी वो देने को तैयार होंगे, अमित जी ने जैसा अभी बताया। लेकिन अभी जो सांसद की सबसे बड़ी भूमिका आ रही है, सांसद की, हम कोई आरोप नहीं लगा रहे हैं सांसद पे, लेकिन वर्तमान में जो राजनीतिक जो एक पृष्ठभूमि तैयार है, जो दिख रहा है हमको, तो बड़वानी ज़िले से ही जो विधायक हैं वो वर्तमान में कैबिनेट मंत्री हैं, बड़वानी ज़िले से ही सांसद हैं, और अभी तक खरगोन ज़िले का सांसद जो है बाहर से ही होते आया है। ये बड़वानी से तीसरे से या चौथे सांसद हैं। उसके बाद आप खुद ही सोचिए कि इनकी सबसे ज़्यादा जो भावना है वो अपने क्षेत्र में इन चीज़ों को ले जाने की है। बड़वानी में उन्होंने ये इंतज़ार नहीं किया कि खरगोन के मेडिकल कॉलेज की पहली ईंट रखा जाए और उन्होंने बड़वानी में घोषणा कर दी, अतिरिक्त प्रस्ताव बना के भेज दिया। मतलब अभी एक पुत्र का जन्म नहीं हुआ था और दूसरे का नाम रखना शुरू कर दिया। तो ये इतनी जल्दबाजी आखिर क्या क्या सोच रही होगी इसके पीछे सांसद की? मैं तो समझता हूँ कि एक निरर्थक ये घोषणा थी कि बड़वानी में भी हम स्थापना करेंगे, जबकि वर्तमान में वो खुद ही देख रहे हैं कोरोना काल को लेकर के अभी एक कॉलेज के बजट के की तकलीफें आ रही हैं और दूसरे कॉलेज की स्वीकृति वो ले रहे हैं। ना ही केंद्र सरकार ने कोई ऐसा प्रस्ताव अभी भी दिया है जिलों को कि आप हमको अतिरिक्त इसके प्रस्ताव दो। फिर इस समय क्या स्थिति थी जबकि संघर्ष खरगोन मेडिकल कॉलेज को लेकर चल रहा था?
देखिए क्या है कि जैसा मैंने कहा कि आनंद फानंद में महेश्वर में उनने कलेक्टर ने आठ दिन में जब ज़मीन का अतिक्रमण करके और ज़मीन का अलाटमेंट कर दिया और वो सब कुछ कर दिया। इसी प्रकार से उन्होंने बड़वानी में कर लिया। वास्तव में क्या है कि खरगोन का ये दुर्भाग्य रहा है। खैर राजनीति के संबंध में मेरे को टीका टिप्पणी करने का अधिकार नहीं और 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 और, और सुनो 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 और नहीं नहीं और, और, और मैं चाहता भी नहीं किंतु यह सत्यता है मैं बताना चाहता हूँ कि खरगोन में दो, दोनों तरफ से ऐसा कोई अभी तक जननायक नहीं खड़ा हुआ जिसके पीछे पूरा खरगोन खड़ा हो गया हो।
नहीं सुधीर जी, हम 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 फिर एक बार मैं आपसे अनुरोध करूंगा।
वास्तव में खरगोन के नेता मतलब जो राजनीति करते हैं उनमें ऐसी इच्छा शक्ति नहीं है कि हम खरगोन के लिए कुछ करें। बस ये समझते हैं हम जो है हमारे लिए थोड़ा बहुत कर लें, थोड़ा बहुत पार्टी का काम कर लें, वो कर लें। बाकी ऐसा दोनों तरफ कांग्रेस और बीजेपी दोनों तरफ मैं समझता हूँ पिछले 20 सालों में ऐसा कोई जननायक नहीं खड़ा हुआ जिसके पीछे कोई काफिला खड़ा हो। तो खरगोन का ये दुर्भाग्य रहा है। तो खरगोन ने जो खोया है वो इसी कारण सब कुछ खोया है कि यहाँ कोई जननायक नहीं है।
देखिए, अब हम संघर्ष समिति की बात करें जननायक के रूप में, तो अभी हमारे जो स्वर्गीय पूर्व उप मुख्यमंत्री सुभाष यादव, राजनीतिक रूप से कोई दल या विशेष की बात नहीं, लेकिन व्यक्तिगत रूप से और राजनीतिक रूप से उन्होंने जो भी राजनीतिक जीवन रहा उनका, उसमें एक दबंग राजनेता के रूप में, एक जननायक के रूप में रहे वो। लेकिन उनके बाद में सचमुच है कि इस क्षेत्र में एक कमी आई है। अब हम अगर उनके जो उन्होंने विकास करवाया उसको हम कहें कि वो बोरावा ले गए या वहाँ ले गए, वो एक अलग चीज़ हो सकती है। लेकिन उस समय निमाड़ क्षेत्र से पूरे राष्ट्रीय स्तर पर अगर किसी नेता का नाम जाना जाता था तो वो सुभाष यादव था। अब वो हमारे बीच नहीं है। आ, लेकिन गोलू जी, ये तो हमने राजनीतिक पृष्ठभूमि को लेके बात करी जो संघर्ष समिति के सामने आज दिख रही है कि उनको किस किस चीज़ों से लड़ना है, कहाँ कहाँ उनको संघर्ष करना है। सबसे पहले उनको राजनीतिक जो जनप्रतिनिधि हैं इनको आपस में जोड़ के एक राय बनाना है और उनके साथ ही आगे बढ़ना है। लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें भी निकल के आई, जैसे आपने कहा कि खरगोन के स्थानीय विधायक जो हैं वो स्वयं संघर्ष समिति के लोगों को साथ में लेकर मुख्यमंत्री के पास जा, जाने को तैयार हैं और धरना देने तक को तैयार हैं, यानी वो पूरी तरह से खुले रूप से साथ हैं। और यही अब भूमिका धीरे धीरे सांसद भी अपनाते जा रहे हैं। आ, मैं अब कार्यक्रम के अंत में सिर्फ यही पूछना चाहूँगा कि इसमें संघर्ष समिति में अभी तक हम देख रहे हैं कि कोई फ्रंट लाइन के चेहरे सामने नहीं आ रहे हैं। क्यों ना जैसे आपके इसमें डॉक्टर्स जुड़े हैं, हमारे यहाँ पे डॉक्टर रमेश नीमा आए थे जो कि पूर्व जिला मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी रहे हैं और एक लंबा अनुभव, और 2002 से वो मेडिकल कॉलेज को लेकर के इससे नज़दीकी से जुड़े रहे हैं इस प्रोजेक्ट के। तो ऐसे लोगों को जो स्वास्थ्य चिकित्सा से जुड़े हैं इनको फ्रंट लाइन में ला करके वो कार्य योजना को तैयार किया जाए जिससे संघर्ष जल्द और फलीभूत स्थिति में आ सके। तो क्या ऐसे लोगों को आगे लाने का संघर्ष समिति के द्वारा प्रयास किया जा रहा है?
देखिए क्या है अनिल जी की अभी क्या है, कोरोना काल चल रहा है, लॉकडाउन लगा हुआ है। अभी हम जितने भी हमारा काम कर रहे हैं, हम सोशल मीडिया के नाम से, से कर रहे हैं, जूम मीटिंग में कर रहे हैं, और जो भी मतलब कागजी कार्रवाई है, जैसे हमारी पुष्पा पटेल मैडम है, रमेश नीमा साहब, इनको पूरा नॉलेज है इन चीज़ों का कि क्या है।
हाँ, इनके अनुभवों का लाभ मिल सकता है जी।
और जैसे हमारे कुलकर्णी जी खुद <clears throat> ये वरिष्ठ एडवोकेट है, इनके, इनको सब नॉलेज है कि कैसे होगा क्या होगा, पर इनकी मजबूरी अभी ये है, हमारी सबकी मजबूरी ये है कि अभी लॉकडाउन लगा हुआ है। हम चाहते हैं कि कोरोना का, कोरोना का भी पालन करना है हमको। तो जैसे ये लॉकडाउन खत्म होता है वैसे ही आपको विकराल रूप दिखेगा इस संघर्ष समिति द्वारा। और इस संघर्ष समिति में एक ग्रुप भी बना हुआ है और एक ग्रुप के कम से कम चार ग्रुप बन चुके हैं, अलग-अलग विधान, अलग-अलग विधानसभा के लिए, अलग-अलग ब्लॉकों के लिए भी बन चुके हैं। धीरे-धीरे ये पूरा विकराल रूप ले रहा है। हमारी मजबूरी सिर्फ अभी यही है कि अभी लॉकडाउन का पालन हमको करना है। जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा वैसे ही आपको एक विकराल रूप दिखेगा कि खरगोन संघर्ष जन आंदोलन, मेडिकल कॉलेज जन आंदोलन ने खरगोन में मांग, खरगोन में मेडिकल कॉलेज की मांग के लिए क्या-क्या प्रयास किए और क्या प्रयास और आगे करना है हमको।
सुधीर जी, मैं मेरा सिर्फ यही कहना है कि ये जैसे आज आप एक अच्छी बात है कि संघर्ष समिति में सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, हर चिकित्सा, हर शिक्षा, हर क्षेत्र के लोग जुड़े हुए हैं और एक बहुत बड़ा अनुभव इस संघर्ष समिति के साथ है। तो हम बार बार यही कहना चाह रहे हैं कि उस अनुभव का तत्काल उपयोग में लिया जाए और एक कार्य योजना जिससे कि आप डॉक्यूमेंटेशन तैयार कर रहे हैं, आप स्वयं कानून के विद्वान हैं और आप जानते हैं कि सबसे पहला काम होता है डॉक्यूमेंटेशन। अगर वो फाइल तैयार होती है समय पे और उसको हम कहीं भी आप जा कर के वरिष्ठ स्तर पे जो शासन का वहाँ प्रस्तुत करेंगे, कार्य में आसानी होगी। तो ऐसे कोई प्रयास किए जा रहे हैं?
हमने जो है सारी योजना बना ली है और योजना अनुसार ही कार्य किया जा रहा है। ये क्या है कि कोई आठ दिन का काम नहीं है, लंबी लड़ाई लड़ना है। कारण क्या है कि यहाँ पर सारे राजनेताओं को, सारे जो सत्ताधीश हैं, जो विपक्ष में भी, उनको सहमति लेना वास्तव में क्या है कि अभी सब कह जरूर रहे हैं, बाकी एक मंच पर अभी आ नहीं रहे हैं। तो ये एक मंच पर आएंगे, निश्चित रूप से जो हमारा आंदोलन है गति पकड़ेगा। गति पकड़ने से ज़्यादा मुझे पूर्ण विश्वास है कि हमें सौ प्रतिशत सफलता मिलेगी। और यह केवल जो है खरगोन की जनता की जो भावनाएं हैं उसके अनुसार सारा कार्य होगा। और आपका ये कहना भी सही है कि दूसरे लोग हम सबका सहयोग ले रहे हैं, कुछ लोग हमको अप्रत्यक्ष रूप से सहयोग देते हैं, कुछ लोग प्रत्यक्ष रूप से सहयोग देते हैं। और वास्तव में सभी लोगों की इच्छा है कि हम भी कुछ न कुछ इसमें जो यज्ञ प्रारंभ हुआ है उसमें अपनी आहुति डालें, और निश्चित रूप से वो आहुति डालेंगे। और निश्चित रूप से जो संकल्प खरगोन की जनता ने लिया है वो सभी के सहयोग से, अभी जैसे चेंबर ऑफ कॉमर्स है, कपड़ा व्यापारी संघ है, सारे समाज प्रमुख हैं, सब सहमति दे रहे हैं। और निश्चित रूप से बहुत जल्दी आपको एक अच्छा मूवमेंट, एक अच्छी योजना आपको दिखाई देगी, जिससे कि हम खर यह आंदोलन जो है मूर्त रूप होकर सफलता प्राप्त करेगा।
आज की जो बहस थी काफ़ी सारगर्भित रही और बहुत सारी चीज़ें वो सामने निकल के आई इस चर्चा से जो आपके सवालों को शांत कर सकती है। और हमने अपने अतिथियों से बार बार उन्हीं चीज़ों को जानने का प्रयास किया। S W twenty four news के माध्यम से भी हम ये प्रयास कर रहे हैं कि सत्ता पक्ष के प्रतिनिधि और विपक्ष में जो बैठे हैं, यानी सांसद और विधायक इस जिले के जो हैं, वो S W twenty four news के मंच पे इकट्ठा हों और एक संयुक्त बयान जारी करें। हम खुद उनको आमंत्रित कर रहे हैं, लेकिन संपर्क हो नहीं पा रहा है। निरंतर हमारा प्रयास है कि इस मंच के माध्यम से हम आम आम जनता के सवाल उनके सामने रखें और एक एक सकारात्मक दृष्टिकोण पैदा हो, ताकि जो खरगोन में मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर जन आंदोलन है उसको एक सही लक्ष्य मिल सके, सही उसको निर्धारित समय में सफलता मिल सके।
मैं सबसे पहले आपके S W twenty four news channel को बधाई देना चाहता हूं कि आप लोगों ने इस मेडिकल कॉलेज के लिए परिचर्चा की। शहर के विभिन्न गणमान्य राजनीतिक, सामाजिक और पत्रकार बंधुओं को बुला के इस मुद्दे को ज्वलंत बनाने की जो आपकी पहल है उसको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं आपको। और मैं खरगोन की और खरगोन ग्रामीण क्षेत्र की जनता से ये निवेदन करना चाहता हूं कि ये कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है। आज हमारी पीढ़ी, हमारी भविष्य, हमारी पीढ़ियाँ हमसे पूछेगी कि आप लोगों ने खरगोन शहर में क्या किया। आप खुद समाज सेवी हो गए, पत्रकार हो गए, उद्योगपति हो, आपने क्या किया हम लोगों के लिए? तो मैं ये सिर्फ ये एक संदेश या मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूँ कि इस मुद्दे को हमको राजनीतिक नहीं बनाना है। मेडिकल कॉलेज कैसे खरगोन में आएगा उस पर सिर्फ हमको ध्यान देना है। कोई भी कुछ भी बरगलाए, कुछ भी बोले, ये वो पार्टी के लोग हैं, ये ये पार्टी के लोग हैं, हमको उस बात पे ध्यान नहीं देना है। मेडिकल कॉलेज के लिए क्या हो रहा है, स्वच्छ पहल क्या हो रही है, उसके लिए हमको जन आंदोलन तैयार करना है। और मैं, मुझे विश्वास है कि बहुत जल्दी खरगोन शहर को इसकी सौगात मिलेगी और हमारे खरगोन शहर का नाम पूरे राष्ट्र में चलेगा। जय हिंद, जय भारत।
तो अमित जी, आपने बहुत बढ़िया बोला और हम हमारा भी यही प्रयास है कि हम SW 24 news के माध्यम से निरंतर सकारात्मक एक दृष्टिकोण पैदा करें। इसीलिए लेकिन कहीं ना कहीं आज शासन में जो बैठे हुए लोग हैं वो हमारे प्रतिनिधि हैं, हम उनसे अछूते नहीं रह सकते। कोई भी संघर्ष हो, उस संघर्ष की जो डोर है वो शासन से जुड़ी है, स्वीकृतियाँ वहीं से मिलती हैं। इसलिए हमको उन, उन उनके विचारों को लेकर बार बार चर्चा करना पड़ेगा और एक सकारात्मकता को लेकर आगे बढ़ना पड़ेगा। हम आगे भी इसी प्रकार से कुछ और जनप्रतिनिधियों से और संघर्ष समिति से जुड़े लोगों से आपका तारुफ करवाते रहेंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।